हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई जारी रख रहे होंगे। तो इस वीडियो lecture series में हमने स्टार्ट किया था chapter that was the carbohydrates, और इसकी जो Previous Year Questions की समराइज एनालिसिस है वो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ अपने चैनल पर। डिस्क्रिप्शन में आपको वो लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर आप एक बार देख सकते हैं कि ये चैप्टर आपके क्या-क्या क्वेश्चन इसके आए हुए हैं एटसेट्रा, राइट। तो जैसा कि आपको पता है कि NEP KUK में कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी कुरुक्षेत्र में इम्प्लीमेंट हो चुकी है। तो जो ओल्ड syllabus था ये आपके सामने स्क्रीन पर है ओल्ड syllabus, और ये जो वीडियो lecture series मैं बना रहा हूँ, I am trying my best to cover both syllabus, NEP के का भी और NEP के अलावा भी, राइट। तो ये पुराने syllabus के अकॉर्डिंग आपके पास ये पेपर है जिसमें सेक्शन ए तो NMR स्पेक्ट्रोस्कोपी है, ये हम आने वाले वीडियो lecture series में करेंगे। बट जो स्टार्ट किया है that is the carbohydrates. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपके पास है थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। This is the monosaccharide first part, second part deals with the this one, that is the second part, introduction to disaccharide. Only three molecules है, माल्टोज, सुक्रोज एंड लैक्टोज, इनके बारे में स्टडी करेंगे। और थर्ड पार्ट आपका है पॉलीसैकेराइड्स, पॉलीसैकेराइड्स में स्टार्च और सेलुलोज, ठीक है। तो ये आपके पास ओल्ड syllabus है जो हम करने वाले हैं। अब एक बार हम न्यू syllabus भी देख लेते हैं। तो न्यू syllabus में NEP के में this is the paper semester 4 का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पेपर है, और इसमें आपका carbohydrate का थर्ड यूनिट में है। देख सकते हैं ये हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, ये हमने कवर नहीं किया है क्योंकि ये ओल्ड syllabus में नहीं है, ठीक है। तो इसलिए ही इसको होल्ड पे रखा है। बट carbohydrate हमारा ओल्ड में भी है और न्यू में भी है। This is the new syllabus. और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास इस syllabus में यहाँ तक ये आपका मोनोसैक्राइड है और ये आपका एक पोर्शन है डाइसैक्राइड का, माल्टोज और सुक्रोज केवल दो हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं बोथ syllabus आर डिफरेंट। जहाँ ओल्ड syllabus में आपके पास पॉलीसैकेराइड्स भी था, पर न्यू syllabus में हमारे पास पॉलीसैकेराइड नहीं है। तो मैं अपनी इस वीडियो lecture series में दोनों को कवर करने के लिए पॉलीसैकेराइड तक यानी ओल्ड के हिसाब से करूँगा, तो आप अपने syllabus के हिसाब से अपना मैटर देख लेना वीडियो lecture series से, ठीक है बच्चों। तो ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। So this is the carbohydrates, right. Carbohydrates chapter में इंट्रोडक्शन की यदि हम बात करें, देखिए ना, name itself suggest carbo deals with the carbon and hydrates, यानी कि जो आपके ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से बने हुए हाइड्रेट्स होते हैं, तो कार्बन के हाइड्रेट्स। तो that was the old definition, right. उसके बाद न्यू डेफिनेशन आई, तो क्या होता है वो हम वन बाय वन देखेंगे। फिलहाल क्लासिकल डेफिनेशन या ओल्ड डेफिनेशन जिसको हम कहते हैं उसमें क्या है, the name carbohydrate that means hydrates of carbon was originally given to class of compounds containing only carbon, hydrogen and oxygen. केवल कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होना चाहिए, पहली condition. And second, hydrogen and oxygen must be present in two ratio one. Water में आपके पास टू रेशो वन होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, H two O. On the similar pattern यहाँ पे भी आपके पास टू रेशो वन के हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रेशो होनी चाहिए। यदि ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड है तो हम क्लासिकल डेफिनेशन के अकॉर्डिंग उसको कवर अप करेंगे किसमें, Carbohydrates में। And general formula should be this, ठीक है। So that was the old classical definition. अब ओल्ड के बाद मॉडर्न डेफिनेशन यदि आई है तो that means कुछ ना कुछ खामियाँ तो रही होंगी। वो खामियाँ क्या है, let's see. पहला point, there are number of compounds like this, rhamnose है, डीऑक्सीराइबोज है, जिनमें टू रेशो वन नहीं है। आप देख सकते हैं ट्वेल्व रेशो फाइव है यहाँ, यहाँ टेन रेशो फोर है। They are well known carbo, ये Carbohydrates है बहुत ही well known, but classical definition के according they should not be carbohydrate. Carbohydrate नहीं होने चाहिए और उनको रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता as a hydrates of carbon. Second limitation, there are lot of compounds like formaldehyde जिनमें रेशो तो टू रेशो वन है, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन भी है। सो क्लासिकल डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इसको क्या होना चाहिए, Carbohydrate, बट ये Carbohydrate नहीं होते, वेल नोन है compound. Similarly acetic acid, right. तो ये था आपका। And third, carbon is not known to form hydrates, carbon hydrates बनाता ही नहीं है, right. So these were the three limitations for the old definition, classical definition की लिमिटेशंस है, राइट। अब ये हम पढ़ क्यों रहे हैं Carbohydrate का चैप्टर, वो भी समझ लीजिए। देखिए आपके डेली लाइफ में जितना भी आपके पास मटेरियल्स हैं मैक्सिमम, राइट, हमारे डेली डाइट से लेकर हमारे पहनावे तक, पहनावे से लेकर हमारे रहने के लिए जो फर्नीचर है, एवरीथिंग सब कहीं ना कहीं Carbohydrate से जुड़ा हुआ है। That is the big class of biomolecules, okay, ठीक है। तो ये यहाँ वैसे लिखा भी हुआ है, <laughs> आप देख सकते हैं, ठीक है। डाइट में स्टार्च जो हम खाते हैं that is the carbohydrates, glucose hydrates है आपका। क्लोथिंग में कॉटन, लाइनन, रेनन। शेल्टर में हमारे पास सेल्यूलोज जो लकड़ी होती है that is made up of cellulose etcetera, ठीक है। तो अब देखते हैं what is the modern definition.
नई डेफिनेशन के अकॉर्डिंग क्या है term? Carbohydrates are defined as a polyhydroxy aldehydes और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स। तो प-, या तो ये हो that is the A compound, या बी हो, या फिर कोई ऐसा कंपाउंड जो हाइड्रोलिसिस होने पर ए या बी दे। ठीक है, पहली कंडीशन क्या होगी ये कि या तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, और पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड का मतलब है the molecule contains many number of hydroxyl groups, OH group and aldehyde group as well. तो हाइड्रा एल्डिहाइड भी है, हाइड्रोक्सी भी है, हाइड्रोक्सी भी है, कीटोन भी है, सो पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स। ठीक है, या फिर वो कंपाउंड जो हाइड्रोलाइज करने पर इनमें से कोई प्रोवाइड करे। सेकंड कंडीशन क्या है? That must have at least one chiral carbon atom. Now this is the quite common term, ये आपको कई बार यूज में सुनी होगी। कायरल कार्बन एटम क्या होता है? That is the carbon atom which contains four different groups. चार डिफरेंट ग्रुप जहाँ अटैच्ड होते हैं उनको हम कहते हैं कायरल कार्बन एटम। तो ये दो कंडीशन है, पहली या तो ये कंपाउंड्स हैं और दूसरी कम से कम एक कायरल सेंटर ज़रूर होना चाहिए। यदि कोई भी कंपाउंड इन दोनों कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, in that scenario we will be, uh, categorizing that molecule as a carbohydrates. Okay, ठीक है, तो आगे चलते हैं। नाउ क्लासिफिकेशंस की बात करें, carbohydrates are known as a saccharide. देखिए सैकराइड्स वर्ड यूज किया जाता है कई बार, ठीक है, ये आपके बार बार यूज होएगा तो कंफ्यूज मत होना। मैं आपको कोशिश करूंगा इस पूरे चैप्टर को जितना कॉमन सेंस में, कॉमन लैंग्वेज में आपको बता सकूं, क्योंकि पढ़ने के लिए आप सबके पास बुक पहले से ही है। ठीक है, तो saccharides they are the carbohydrates. Now they are categorise और क्लासिफाइड इनटू थ्री क्लासेस। पहला मोनोसैकराइड। देखिए कार्बोहाइड्रेट वर्ड यूज नहीं करेंगे हम, यूज करेंगे सैकराइड वर्ड। ठीक है, तो मोनोसैकराइड, मोनो मीन्स होता है सिंगल, सैकराइड मतलब कि शुगर, तो केवल एक मॉलिक्यूल हो जहाँ पे, तो इसको या फिर आप ये भी कह सकते हैं वो सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट जिनको फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते। ऑब्वियस है, कोई सिंपल हाइड्रो, अ, कार्बोहाइड्रेट है जो कि सिंगल है, इसको फर्दर हाइड्रोलाइज आप कर ही नहीं सकते। ठीक है, that can not be hydrolyse, और वही डेफिनेशन हमने इसकी रखी है। सो मोनोसैकराइड्स क्या है? They are the simplest hydro, uh, carbohydrates which cannot be hydrolyzed to the smaller molecules. General formula is this one. Oligosaccharide क्या है? देखिए ओलिगो का मतलब है मोर देन वन।
राइट। तो मोनोसैक्राइड वन था, एक यूनिट थी, एक से ज़्यादा यूनिट से बना हो तो हम कहेंगे ओलिगो। और इसको फर्दर कैटेगराइज किया जा सकता है, डाई का मतलब टू, जब दो यूनिट्स आपस में जुड़ी हुई हो, ट्राइसैक्राइड जब थ्री यूनिट्स हो, टेट्रा चार, राइट। तो इन सभी को ओलिगोसैक्राइड में कैटेगराइज किया जाता है। इन सभी को याद करने के लिए जस्ट एक डेफिनेशन होनी चाहिए और एग्जाम्पल होना चाहिए। डाइसैक्राइड का आपका है सुक्रोज, ट्राइसैक्राइड में रेफिनोज है आपके पास, टेट्रा वैसे पूछेगा नहीं बट फिर भी करना हो तो आप देख सकते हैं, ठीक है। और पॉलीसैक्राइड्स कौन से होते हैं? Which on hydrolysis give large number of monosaccharides. बहुत ज़्यादा मोनोसैक्राइड जो प्रोवाइड करे उनको हम कहेंगे polysaccharide. General formula is this one, and starch and cellulose are well known example of this molecule. Okay, so this was the first classification depending upon the hydrolysis product, याद रहेगा। तो इनको हाइड्रोलिसिस प्रोडक्ट पे तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है। मोनोसैक्राइड जो हाइड्रोलाइज नहीं हो सकते, ओलिगो जो एक से ज़्यादा मॉलिक्यूल से मिलके बने होते हैं, या फिर कह लीजिए हाइड्रोलाइज करने पे एक से ज़्यादा मोनोसैक्राइड प्रोवाइड करें तो उसको हम कहते हैं ओलिगोसैक्राइड, और जो बहुत ज़्यादा मोनोसैक्राइड प्रोवाइड करें उनको कहते हैं poly. Now that was the first criteria. Second criteria is depending upon the sweetness, मीठापन, राइट। तो शुगर्स एंड नॉन शुगर्स में डिवाइड किया जाता है। तो carbohydrates, all the monosaccharide and oligosaccharide, they are crystalline solid, soluble in water and sweet in taste, यानी कि मीठापन है, सो उसको हम कहेंगे शुगर्स। और जबकि जो पॉलीसैक्राइड्स है वो अमोर्फस है, आप देख सकते हैं, वाटर में इंसोल्यूबल है, बिल्कुल अपोजिट प्रॉपर्टीज है, और साथ ही में टेस्टलेस है, ठीक है। तो जो शुगर के अपोजिट है that is the non sugar. Example यहाँ पे क्या है आपके पास, सेल्यूलोज और starch. Okay, now third criteria क्या है, रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स या कार्बोहाइड्रेट्स का। यानी कि आपके पास कुछ कार्बोहाइड्रेट ऐसे हैं जो कि कुछ रिएजेंट्स जैसे टोलन रिएजेंट है आपके पास, फेलिंग सॉल्यूशन है, बेनेडिक्ट सॉल्यूशन है, इनको क्या करते हैं, रिड्यूस कर देते हैं और खुद क्या हो जाते हैं, ऑक्सीडाइज, ठीक है। तो ऐसे मॉलिक्यूल जो इनको रिड्यूस करते हैं that will be termed as a reducing sugars. All those carbohydrates that reduces these solution are known as a reducing carbohydrates, while other which do not reduce, they are called as a non-reducing sugars. Examples के लिए नॉन रिड्यूसिंग के आपके पास सुक्रोज है, ठीक है, स्टार्च है, सेल्यूलोज है, all of them are ना नॉन रिड्यूसिंग। रिड्यूसिंग के एग्जांपल Glucose, Fructose, ठीक है, लैक्टोज, माल्टोज एटसेट्रा, ठीक है। So this were the three criteria. पहला depending upon the hydrolysis product, second depending upon sweetness, and third depending upon the reducing properties, ठीक है। तो ये याद रखना। नेक्स्ट बात करते हैं क्लासिफिकेशंस की, कि मोनोसेक्राइड्स, देखिए यहाँ से मोनोसेक्राइड आपका शुरू हो चुका है। ओके, सो मोनोसेक्राइड्स में हम जो मॉलिक्यूल्स मेनली पढ़ने वाले हैं वो दो मॉलिक्यूल्स ही हैं, एक आपका Glucose है, एक आपका Fructose है। इन दो मॉलिक्यूल्स की डिटेल्ड में स्टडी करने वाले हैं हम इस सेक्शन ऑफ पार्ट में। ओके, सो क्लासिफिकेशंस की बात करें तो monosaccharide are simplest carbohydrate which can not be hydrolyse, ये मैं बता ही चुका हूँ। They may contain three to seven carbon atoms. Monosaccharide में एक यूनिट होती है बस, उस एक यूनिट में आपके तीन से लेके सात कार्बन एटम तक हो सकते हैं, ठीक है। और in nature there are about twenty monosaccharides present in nature, ठीक है। तो इसलिए देख सकते हैं कितने इंपॉर्टेंट है ये class of compound. Now there are two types, इनको मोनोसेक्राइड्स को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। पहला है एल्डोज। देखिए नाम याद करने का तरीका बताता हूँ। ये देखिए पहले थ्री वर्ड्स क्या है, एल्ड। एल्ड से क्या याद आता है आपको? एल्डिहाइड, ठीक है। आपको याद हो मॉडर्न डेफिनेशन में हमने carbohydrate में बताया था कि carbohydrates are the class of compounds which contains polyhydroxy aldehyde और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स, राइट। सो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड्स उनको कहा जाता है एल्डोज। क्यों? हा-, देखिए हाइड्रोक्सिल ग्रुप तो होंगे ही होंगे, बट एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है, so that's why aldose. So monosaccharides containing aldehydic group they are called as a aldose, right. Okay, और, अ, एक बात ध्यान रखना, क्योंकि एल्डिहाइडिक ग्रुप आपका टर्मिनल पे आता है, मोनोवैलेंट है, so that's why it will, it would always be present at carbon number one. Next बात करते हैं, तो फर्स्ट कैटेगरी क्लियर है। नाउ सेकंड वन क्या है, कीटोज। ये एस है, that is S, typical error है ketose. So monosaccharides is containing the keto group, they are called as a ketoses. और कीटो ग्रुप क्योंकि बीच में आता है तो ये कहीं पे भी अवेलेबल हो सकता है पूरी चेन में, ठीक है। तो पहली बाइफर्केशन हमने की एल्डोज एंड कीटोज, फिर उसके बाद इनको फर्दर हमने डिवाइड किया, they are further classified as a triose, tetrose, pentose, hexose, heptose, depending upon the presence of number of carbon atom. Carbon atom कितने हैं, यदि तीन कार्बन एटम है then will be saying triose, चार है टेट्रोज, पांच है पेंटोज, छह हेक्सोज, हेप्टोज सात।
ठीक है, तो अब हम इन्हें और एल्डोज और कीटोज इन दोनों टर्म्स को यूज करके डिवाइड करेंगे मोनोसेक्राइड्स को। जैसे ये देखिए यहाँ पे ये आपके कुछ एग्जांपल्स है एल्डोज के। सो एल्डोज से एल्डो वर्ड लो, ठीक है, जो डिसाइड, अ, क्या बताता है कि आपके पास एल्डिहाइडिक ग्रुप है। नाउ ट्रायोजिस वर्ड आ गया। ट्रायोजिस मतलब तीन कार्बन एटम की चेन है और एल्डिहाइडिक ग्रुप उसमें प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये मोलिकुलर फॉर्मूला है, ये आपके पास एग्जांपल देख सकते हैं, दो ओ एच ग्रुप है, एक सी एच ओ आ गया। Now that is the glyceraldehyde, सबसे सिंपलेस्ट जो आपका मोनोसेक्राइड है ग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है। ऐसे ही एल्डोटेट्रोज का एग्जांपल आपके पास है इराइथ्रो थ्रियो एल्डोपेंटोस दिस वन, और एल्डोहेक्सोज में ये तीन इंपॉर्टेंट है पॉइंट, एक Glucose, मैनोज और गैलेक्टोज। ये monosaccharides are very important from exam point of view. Now this is the aldose. Ketose करेंगे तो कीटो वर्ड आ जाएगा, जैसे एल्डो आया था वैसे ही कीटो, कीटो ट्रायोसिस, यानी कि हम किस कार्बोहाइड्रेट की बात कर रहे हैं जिसमें कीटोन ग्रुप है और तीन कार्बन एटम की चेन है। तो तीन कार्बन एटम की चेन ये रही, बीच में सेंटर में सीओ ग्रुप आ जाएगा क्योंकि सीओ हमेशा सेंटर बीच में आता है, टर्मिनल पे नहीं आता कभी भी, ठीक है। तो dihydroxy acetone, this this these are the examples. Okay, so nomenclature system की बात करें, ये वैसे इतना इम्पोर्टेंट नहीं है बट ओके इसकी ज़रूरत नहीं है because most of the cases में हम कॉमन नेम ही यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं, ये हमारा है पहला मॉलिक्यूल। देखिए इस मॉलिक्यूल को ध्यान से देखिए, यहाँ पे वर्ड हमने यूज़ किया हुआ है डी प्लस Glucose, जिसको हम डेक्सट्रोज भी कहते हैं। हो सकता है एग्जाम में डेक्सट्रोज के नाम से आ जाए। ग्रेप शुगर का क्या मतलब है आपका? ग्रेप शुगर यानी कि जो अंगूरों में आपका मीठापन होता है, उसकी वजह क्या है? Glucose. So glucose is most widely substitute, uh, distributed monosaccharide that is present in ripe grapes, right? And it is also present in some other sweets such as a mangoes, apples, etc. ठीक है, ह्यूमन ब्लड में भी अराउंड ये पॉइंट वन परसेंट पाया जाता है। और Glucose आपने वर्ड सुना होगा, काफ़ी कॉमन है मेडिकल टर्म्स में भी कि Glucose की कमी हो रही है या ब्लड Glucose लेवल काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो हमारी बॉडी में जो मेन डाइट है, डाइट से जो मेन एनर्जी हमें प्रोवाइड करता है that is the glucose. Glucose is the energy source, ठीक है। तो चलो ये तो कोई बात नहीं, बट हम जो Glucose को पढ़ने वाले हैं यहाँ पे ये मैं ध्यान दिलाना चाहूँगा आपका एक बार, ये कई बार वर्ड आएगा। देखिए कैपिटल डी और कैपिटल एल, ठीक है, एक तो ये टर्मिनोलॉजी है, एक होती है स्मॉल वाली, कैपिटल डी और कैपिट सॉरी स्मॉल डी और स्मॉल एल, और एक टर्मिनोलॉजी और होती है आपकी प्लस एंड माइनस। ये तीनों ऐसा बल्कि मैं ये कहूँगा ये आपके दोनों सिमिलर है, दिस वन स्मॉल वाले, बट कैपिटल डी और प्लस माइनस में बहुत डिफरेंस है, दे आर नॉट सेम। वजह बता देता हूं, देखिए प्लस माइनस क्या डिनोट करता है, the behaviour towards the plane polarised light. आपको मॉडर्न डेफिनेशन याद हो, उसमें क्या कंडीशन थी, पहली पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन होने चाहिए, and second was the it must contain at least one chiral carbon atom, और जहां कायरल कार्बन एटम है वहां ऑप्टिकल एक्टिविटी होगी। तो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड या तो लाइट को राइट में रोटेट करेंगे या लेफ्ट में। राइट में कहते हैं तो हम कहते हैं डेक्स्ट्रो है, उसको हम शो करते हैं स्मॉल डी से, और लेफ्ट में कहते हैं तो हम कहते हैं लीवो है। ठीक है, ऐसे ही प्लस क्या मतलब जो डेक्स्ट्रो है उसको प्लस कहते हैं और लीवो है तो माइनस। बट फिर ये कैपिटल डी एल क्या है? देखिए कैपिटल डी एल केवल आपके रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन के लिए यूज किया जाता है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं, कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि देखिए ज़रूरी नहीं डी के साथ प्लस ही आए ना। आपके पास एग्जाम्पल है डी माइनस Fructose, Fructose जो हम नेक्स्ट मॉलिक्यूल पढ़ेंगे that is the D minus, और ये आपका डी प्लस है। ठीक है, तो दैट इज जस्ट कोइंसिडेंस, ऐसा मत समझ लेना कि भाई डी है तो प्लस ही रहेगा ना। ठीक है, तो आगे चलते हैं, प्रेपरेशंस की बात कर रहे हैं। तो Glucose को बनाने के कुछ मेथड है। पहला देखिए सुक्रोज मॉलिक्यूल आपका डाइसेक्राइड है, और सुक्रोज किससे मिलके बना होता है, Glucose और Fructose. मैंने कहा था ना डाइसेक्राइड में क्या होता है, जब हाइड्रोलाइज करते हैं तो दो यूनिट बनती है, तो आप देख सकते हैं one is glucose, second is fructose. So glucose और Fructose से मिलके सुक्रोज बनता है। तो यही हमारी लेबोरेटरी प्रेपरेशन है, इसको आप हाइड्रोलाइज कर दीजिए इन एसिडिक मीडियम, आपके पास Glucose मिल जाएगा। नाउ सेकंड, आपके पास जो स्टार्च मॉलिक्यूल है वो भी किससे मिलके बना होता है, Glucose से। स्टार्च क्या है, पॉलीसेक्राइड। तो जब आप इसकी हाइड्रोलिसिस करेंगे then you will be getting the glucose molecule. तो सिंपल सी ये प्रेपरेशंस है। फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात कर रहे हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड है, सोल्यूबल इन वाटर है, 419 केल्विन है इसका, ठीक है, ऑप्टिकली एक्टिव है, डेक्स्ट्रो है, and hence dextrose word is used, right, क्योंकि ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है। It is about three fourth as sweet as sucrose. Sucrose क्या है आपकी चीनी, जो आप चीनी यूज करते हैं ना घरों में, वो सुक्रोज है, टेबल शुगर। तो उसका तीन चौथाई मीठापन होता है Glucose में।
ठीक है, तो यहाँ तक थी फिजिकल प्रॉपर्टी। अब आपके पास मेन आने वाली है, that is a chemical properties of D plus glucose. और इसमें काफ़ी ध्यान से देखने वाली बात है क्योंकि काफ़ी कुछ ऐसी रिएक्शंस आएगी which are utmost important from exam point of view. ठीक है, तो यदि सो रहे हैं तो आप सभी जाग जाए। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए ये आपके पास Glucose की स्ट्रक्चर है, इसको आप याद कर लीजिए जैसा है। देखिए Glucose क्या है, एल्डोहेक्सोज है। एल्डोहेक्सोज का मतलब है एल्डिहाइडिक ग्रुप होगा, बिल्कुल ये आपके पहले कार्बन पे एल्डिहाइड है। हेक्सोज का मतलब क्या है, छह कार्बन एटम, तो छह कार्बन बना दीजिए, एक ये रहा, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ठीक है, सभी पे OH लगा दीजिए और बचे हुए पे हाइड्रोजन लगा दो। कार्बन के बॉन्ड चार ही बनने चाहिए। ठीक है, तो ये तरीका है इसको, इस स्ट्रक्चर को याद करने का। अब यहाँ पे गौर करने वाली बात क्या है, देखिए सी एच ओ कितना है, एक मॉलिक्यूल, एक ग्रुप। OH कितने हैं, पाँच, दो फंक्शनल ग्रुप हो गए। तो हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज को। पहले वो प्रॉपर्टी जो सी एच ओ प्रोवाइड करता है, दूसरी वो जो OH प्रोवाइड करता है, और तीसरी जिनमें ये दोनों ही पार्टिसिपेट करेंगे, that is the third property. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं पहली प्रॉपर्टी से, the reactions of aldehyde group. Aldehyde group आपका कुछ रिएक्शंस देता है। ठीक है, आपको याद हो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है या एडिशन है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस, राइट। और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में glucose usually gives all the reactions of typical aldehyde group except two, केवल दो को छोड़ के बाकी सारी ये रिएक्शन प्रोवाइड करता है एल्डिहाइड की। वो कौन सी है, एक, एक जो एल्डिहाइड होता है वो स्किफ रिएजेंट से रिएक्ट करता है बट Glucose नहीं करेगा। सेकंड, जो एल्डिहाइड है that forms the addition product with saturated solution of sodium bisulphite. Sodium bisulphite क्या है, N A H S O three, that is the sodium bisulphite. ठीक है, सो Glucose ना तो सोडियम बाइसल्फाइट से रिएक्शन करेगा ना स्किफ से, बाकी सारी रिएक्शन आपकी एल्डिहाइड की देगा Glucose. ये याद रहेगा note point. Now one by one reaction start करते हैं। पहला reaction with hydrogen cyanide. Hydrogen cyanide में ये देखिए, ये हाइड्रोजन प्लस होता है, साइनाइड नेगेटिव होता है। ठीक है, तो न्यूक्लियोफाइल कौन सा है, साइनाइड। वो अटैक करेगा कार्बोनिल कार्बन पर, ऑक्सीजन पे रिशफल होगा।
ऑक्सीजन पे नेगेटिव, तो कार्बन से जोड़ दीजिए साइनाइड, या आप देख सकते हैं साइनाइड जुड़ गया कार्बन पे, और डबल बॉन्ड ओ किसमें कन्वर्ट हो गया, OH में। So that is the cyanohydrin, ठीक है। सभी एल्डिहाइड्स प्रोवाइड करते हैं। सो Glucose को जब आप रिएक्ट करवाएँगे then you will be getting the cyanohydrin glucose, ठीक है। So that is the first reaction. Second, hydroxylamine. Hydroxylamine को लिखने का फॉर्मूला देखिए, हाइड्रोक्सिल मतलब OH की बात कर रहे हैं, अमीनो ग्रुप कौन सा होता है, NH2। So NH2OH that is the hydroxylamine. और इसको याद करने का तरीका क्या है, अब ये रिएक्शन कैसे होगी देखिए, इसको यदि मैं एक्सपेंड करूँ C H double bond O लिख सकता हूँ मैं इसको, ऐसे ही इसको क्या लिख सकते हैं, H two N O H, right. तो यहाँ से आपने कुछ नहीं करना, केवल वाटर निकाल दो। Now C H double bond था, एन आ जाएगा, C H double bond N O H, right. So that is the glucose oxime. Oxime बन चुका है, ये Glucose का है तो glucose oxime. Okay, now third reaction, that is the very very important from exam point of view. मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, इसको बहुत अच्छे से पढ़ लेना, रिवाइंड कर लेना, डेफिनेटली क्वेश्चन इसका आएगा ही आएगा कुछ ना कुछ, ठीक है। तो ये क्या है, reaction with phenyl hydrazine. Hydrazine क्या होता है आपके पास, N H two N H two, यानी दो अमीनो ग्रुप को जब आप ज्वाइन कर देते हैं दैट इज द हाइड्राजीन। एक हाइड्रोजन को हटाकर फिनाइल रिंग लगा दीजिए यहाँ पे, तो वो क्या एग्जांपल बन गया, देखिए N H two N H P H, that is the phenyl hydrazine, याद रहेगा। ओके, अब क्या है, जब आप Glucose को वन मॉलिक्यूल ऑफ फिनाइल हाइड्राजीन से ट्रीट करेंगे तो वही सेम रिएक्शन है, यहाँ से वो वाटर निकाल दो, तो C H double bond N N H P C six H five, ये बन गया आपका फिनाइल हाइड्राजोन। ये हाइड्राजीन था, याद रहे, कंफ्यूज मत होना, ये आई है यहाँ ओ है, right. So that is the product glucose phenyl hydrazone. Now tricky point क्या है, ये तो एक मोल के लिए है। ऑब्जर्व क्या किया, देखिए carbohydrate के केस में यदि आप एक्सेस में यूज करते हैं ना फिनाइल हाइड्राजीन, जैसे टू टाइम्स हो गया, थ्री टाइम्स हो गया, four times, five times, right, तो उस केस में केवल एक कार्बन तक रिएक्शन स्टॉप नहीं होती। या एग्जाम्पल के लिए देखिए, ये Glucose मॉलिक्यूल है, C H O, C H O H four times और सी एच टू ओ एच। तो होना क्या चाहिए, एक मोल जब यूज किया तो सी एच ओ कन्वर्ट हो गया फिनाइल हाइड्राजोन, कोई इशू नहीं। लेकिन यदि थ्री मोल आप यूज कर रहे हैं तो सी एच ओ तो कन्वर्ट होगा ही, साथ में इनमें से एक सी एच ओ एच वो भी कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, इसमें।
इमाइन मोइटी में, ठीक है। तो होगा क्या, एक सी एच ओ एच भी रिएक्ट कर गया और आपको ये मिल गया, ठीक है। तो ऐसे प्रोडक्ट को हम कहते हैं ओसाजोन, क्योंकि ये Glucose से बना है सो ग्लूकोसाजोन, ई, राइट, Glucose का ई हटा के अजोन वर्ड लगा दीजिए बस, ठीक है, ग्लूकोसाजोन। साथ में एक मॉलिक्यूल आपका फिनाइल हाइड्राजीन और एक मॉलिक्यूल आपका अमोनिया का एज ए बाई प्रोडक्ट रहेगा, ठीक है। अब लिखने का तरीका भी यही होता है। देखिए ओसाजोन फॉर्मेशन पे यदि क्वेश्चन आता है, रिएक्शन दे दी इट्स ओके, बट उसको थ्योरी में भी तो लिखना होता है ना आपको, राइट। तो यहाँ पे देखिए क्या वर्डिंग यूज की है, if excess of phenyl hydrazine is use, reaction proceed further to yield the crystalline product called as a osazone which contains two phenyl hydrazine residues per molecule. दो हैं, आप देख सकते हैं, one is this, one is this. While third molecule of reagent, reagent कौन सा, फिनाइल हाइड्राजीन की बात कर रहे हैं, तीन थे ना, तीन में से एक यहाँ लग गया, एक यहाँ लग गया, और third has been converted into aniline and ammonia, ठीक है। So that is the osazone, ठीक है। और इसमें, अ, ये जो ओसाजोन फॉर्मेशन है that is not only a characteristic reactions of reducing carbohydrate, केवल रिड्यूसिंग नहीं, जितने भी अल्फा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड हैं या अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन है वो सभी ये रिएक्शन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और नोटेबल पॉइंट अनदर क्या है, stereochemistry about C two chiral carbon atom. C two कौन सा है, इस सी एच ओ से नेक्स्ट यहाँ वाला, ठीक है, C two chiral centre that is destroyed, खत्म हो चुकी है, ठीक है। और जबकि rest of the configuration is same, बाकी रेस्ट कौन सी, इन चारों की, इन चार कार्बन एटम को नहीं छेड़ा है, केवल कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर टू पे रिएक्शन होगी ओसाजोन की। एंड कार्बन नंबर टू जो पहले कायरल सेंटर था यहाँ पे, वो अब यहाँ पे कायरलिटी उसकी हो चुकी है डिस्ट्रॉयड, खत्म, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो आगे बार बार आएँगे। तो अब इसका मैकेनिज्म भी होगा, ऑब्वियस है। तो पहला मैकेनिज्म जो प्रोवाइड किया that was the Fischer mechanism, जिसने एक्सप्लेन किया इसको, ठीक है। तो वन बाय वन ये रिएक्शन है और ये इसको थ्योरी में एक्सप्लेन किया हुआ है, ये आपको आना चाहिए, ठीक है। फिलहाल केवल इतना समझिए, डी प्लस Glucose लिया तो पहला मॉलिक्यूल आया, कहाँ रिएक्शन करेगा, देखिए एक तो सी एच ओ है, एक ओ एच है, इनमें से ये आपका न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है। ये न्यूक्लियोफाइल सी एच ओ एच पे तो रिएक्ट करने से रहा, ये करेगा सी डबल बॉन्ड ओ पे पहले, ठीक है। तो यहाँ पे ये कन्वर्ट हो गया, किसमें बन गया, ये आपका बना है मॉलिक्यूल, याद है, glucose phenyl hydrazone, that is the first molecule. अब आएगा सेकंड मॉलिक्यूल, वो क्या करेगा, सी एच ओ एच को कर देगा convert C double bond O में, एज पर दिस मैकेनिज्म, ठीक है। फिर थर्ड मॉलिक्यूल आया, थर्ड मॉलिक्यूल में अब यहाँ पे सीओ ग्रुप प्रेजेंट है, so this nucleophile can now easily attack on here. यहाँ अटैक किया और आपको ग्लूकोसाजोन बन गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फिर से कहूँ तीन मॉलिक्यूल थे, पहले मॉलिक्यूल से यानी कार्बन नंबर वन पे रिएक्ट, सेकंड मॉलिक्यूल का काम क्या हुआ, ऑक्सीडाइज किया और खुद बाय प्रोडक्ट के तौर पे निकल गया, सीओ मिल गया। नाउ थर्ड मॉलिक्यूल ने यहाँ पे अटैक कर दिया और आपको ग्लूकोसाजोन मिल गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास कुछ, अ, क्वेरीज आ-, आनी चाहिए थी, वो देखते हैं वन बाय वन, और वही आपकी खामियां भी है इस मॉलिक्यूल में, इस मैकेनिज्म, ठीक है। पहली बात है, देखिए जो आपका फिनाइल हाइड्राजीन है वो यहाँ पे क्या कर रहा है, सी एच ओ एच को ऑक्सीडाइज कर रहा है, किसमें, सी ओ में। तो इसका मतलब it itself is behaving as a oxidising agent, इसने इसको ऑक्सीडाइज किया, राइट, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, लेकिन ये बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, वेल नोन। तो इस रिएक्शन में जब ये रिड्यूसिंग एजेंट होता है, यहाँ पे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव क्यों किया यदि ये मैकेनिज्म सही है तो? So that was the first limitation. और सेकंड लिमिटेशन क्या आती है, देखिए जब हम एक्सेस में डाल रहे हैं इस मॉलिक्यूल को, रिएजेंट को, तो आपको नहीं लगता जैसे आ-, इसने सी एच ओ एच को कन्वर्ट किया सी ओ में, बाकियों को भी करना चाहिए था सी ओ में, तो ये सारे के सारे सब्सटीट्यूट हो जाने चाहिए। एज पर थ्योरेटिकल कंसेप्ट ऐसा हो सकता है, बट एक्सपेरिमेंटली ऐसा नहीं मिला। हमें पता लगा केवल दो ही कार्बन पे रिएक्शन होती है, बाकी पे रिएक्शन नहीं होती। तो ये मैकेनिज्म इस पॉइंट को एक्सप्लेन नहीं कर पाया, ठीक है। So these were the two limitations. पहली, why phenyl hydrazine act as a oxidising agent हमें नहीं पता। Second, why only first two carbon atoms are involved in the osazone formation, why do remaining groups not get oxidized and react further with phenyl hydrazine. ठीक है, तो ये थी आपकी फिशर मैकेनिज्म की लिमिटेशंस दोनों। अब लिमिटेशंस आई हैं तो नया मैकेनिज्म भी आएगा, तो मैकेनिज्म का नाम आ गया है आपका मॉडर्न मैकेनिज्म। जैसे मॉडर्न डेफिनेशन था ऑन द सिमिलर पैटर्न, यहाँ पे आ गया मॉडर्न मैकेनिज्म। ठीक है, वेगेंट आपके साइंटिस्ट का नाम है जिन्होंने ये अल्टरनेट प्रपोज किया था, और इसमें अमाडोरी रीअरेंजमेंट भी आती है, अमाडोरी। ठीक है, ये कैसे होता है वन बाय वन हम देखेंगे। ये आपके पास मैकेनिज्म, ठीक है, थोड़ा सा ये कंफ्यूजिंग है comparatively, Fischer was the simple, but still ये आपका मोर एक्यूरेट है मैकेनिज्म, ये सारे लिमिटेशंस को एक्सप्लेन करता है। तो स्टार्ट करें, शुरुआत करते हैं Glucose मॉलिक्यूल से। तो पहला मॉलिक्यूल देखिए, यहाँ पे जो स्टार वर्ड लगाया हुआ है ये केवल जस्ट फॉर इंटीमेशन है नोट करने के लिए कि अमोनिया में कौन सा वो नाइट्रोजन गया, ठीक है। तो आप देख सकते हैं पहले मॉलिक्यूल का जो एन एच टू था वो finally as a by product निकल चुका है। स्टार का मतलब क्या है, we are taking here nitrogen isotope, isotope हमने लिया है नाइट्रोजन का, ठीक है। तो इसको भूल जाओ, यदि आप स्टार ना भी लगाएँगे तो भी ये रिएक्शन कंप्लीट है, ठीक है। तो पहला वाटर निकाल दो, जैसा फिशर मैकेनिज्म का स्टेप था वो सिमिलर है। So first step is the condensation step, ये बन गया, ठीक है। So first step is same in both Fischer and this. जैसे ही फर्स्ट स्टेप बनेगा यहाँ पे रीअरेंजमेंट होगी है, इसको कहा जाता है एमेडोरी रीअरेंजमेंट प्रोसेस। यहाँ पे हो क्या रहा है, ये डबल बॉन्ड यहाँ गया, यानी कि इस नाइट्रोजन ने हाइड्रोजन को कैप्चर किया, ठीक है। तो यहाँ पे सी डबल बॉन्ड सी आ गया, और एक बार नाइट्रोजन ने हाइड्रोजन को कैप्चर कर लिया, now this is the six member cyclic state, ठीक है। अब इस सिक्स मेंबर साइक्लिक स्टेट में that is the stable one, rearrangement होगी दिस वे दिस वे। तो यहाँ पे देख सकते हैं फिनाइल के साथ ये वाला बॉन्ड तो ब्रेक हो गया, ठीक है। अब बॉन्ड ब्रेक हो गया तो यहाँ से और यहाँ से ये, तो ये क्या निकल गया आपका C six H five N H two, यानी कि पहला बाई प्रोडक्ट वो पहले मॉलिक्यूल के साथ ही निकल रहा है, याद रहेगा, ठीक है। और साथ ही इस रीअरेंजमेंट की वजह से हुआ क्या, सी डबल बॉन्ड ओ आ चुका है, आप देख सकते हैं सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। तो ये था आपका फर्स्ट स्टेप, कंडेंसेशन स्टेप। उसके बाद रीअरेंजमेंट हुआ तो ये निकल गया, साथ में iminoketone is the intermediate formed. तो इस पहले मॉलिक्यूल ने क्या किया, पहले कार्बन पे इमाइन मोइटी बनाई सी डबल बॉन्ड एन की, और साथ ही रीअरेंजमेंट की वजह से सेकंड को ऑक्सीडाइज कर दिया किसमें, सीओ में। देखिए फिनाइल हाइड्राजीन ने ऑक्सीडाइज नहीं किया है यहाँ पे, यहाँ पे रीअरेंजमेंट की वजह से हुआ ये सब, ठीक है। एक बार ये बन गया, अब आएगा सेकंड मॉलिक्यूल। अब इन दोनों में से किस पे अटैक होना चाहिए, ये न्यूक्लियोफाइल है, न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा सी डबल बॉन्ड ओ पे। सो कीटोन को इसने कन्वर्ट कर दिया हाइड्राजोन में, नाउ थर्ड मॉलिक्यूल आएगा, थर्ड मॉलिक्यूल इसको हाइड्रोलाइज कर देगा और यहाँ पे खुद सब्सटीट्यूट हो जाएगा। Now this is the osazone. Okay, तो यहाँ पे कौन कौन सा स्टेप है? पहला step condensation, thereafter rearrangement, second step again condensation of second carbon atom, second carbon पे कंडेंसेशन हुई, और थर्ड हाइड्रोलिसिस। ठीक है, तो ये आपके स्टेप्स थे मॉडर्न मैकेनिज्म के। ठीक है, और इसमें, अ, वजह क्या है, आपके सिक्स मेंबर रिंग की वजह से जो कि स्टेबल होती है आपकी ये रिएक्शन हो पा रही है। ठीक है, तो अब आपके पास है, हमने फर्दर समझने के लिए क्या किया, ये उससे पहले देखिए, ये देखिए यहाँ पे क्या है, अनसिमेट्रिकली डाई सब्सटीट्यूटेड हाइड्राजीन लिया हमने। लेट सपोज ये आपके पास हाइड्राजीन है, ठीक है, जो कि ओसाजोन्स नहीं बना सकता। क्यों? ओसाजोन इसलिए नहीं बना सकता क्योंकि ये सिक्स मेंबर साइक्लिक स्टेट, याद हो स्ट्रक्चर याद कीजिए, हाइड्रोजन अवेलेबल थे, एन एच टू है, यहाँ पे हाइड्रोजन था N H C six H five. जब यहाँ पे फिनाइल वाला एन एच कहाँ यूज हो रहा है, देखिए फिनाइल वाला एन एच ये दिस वन, ये आपका बॉन्डिंग बनाने में यूज हो रहा है। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, जब हाइड्रोजन की जगह आपने मिथाइल ग्रुप लगा दिया तो हाइड्रोजन की जगह मिथाइल ग्रुप लगा दिया, तो यहाँ पे ये रिमूवल होगा नहीं, सिक्स मेंबर स्टेट बनेगी नहीं। अब सिक्स मेंबर नहीं बना तो ओसाजोन भी नहीं बनेगा। ये आप देख सकते हैं ये क्या है, फिनाइल हाइड्राजोन्स बने हैं। ठीक है, सारे के सारे कार्बन एटम्स आपके क्या हो गए, कंडेंस हो गए। ठीक है, तो ओसाजोन्स आपका केवल वही मॉलिक्यूल दिया है जिसमें फिनाइल हाइड्राजीन था। ठीक है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये point that is very important from exam point of. An important point about osazone formation is that during this formation the configuration at C1 and C2 is destroyed, खत्म हो चुकी है C1 और C2 की, जिसकी वजह से एनी डायस्टीरियोमर्स जो कि Glucose की स्ट्रक्चर से डिफर करता है ओनली एट C2 configuration. आपके पास एक Glucose है, एक लेट सपोज कोई और मॉलिक्यूल है, जो इन मॉलिक्यूल्स की स्ट्रक्चर में केवल कार्बन नंबर टू पे डिफरेंस है, बाकी सारे स्ट्रक्चर सेम है। तो Glucose से भी आपको वही ओसाजोन मिलेगा और मैनोज से भी वही ओसाजोन मिलेगा।
ठीक है, तो इसलिए कहा जाता है कि any pair of epimers which differ in configuration at C2 they give the same osazone. So C2 epimers आपके सेम ओसाजोन देंगे। नाउ एपिमर्स का मतलब यही होता है those isomers whose structure differs at only one carbon, one carbon atom. ठीक है, एक कार्बन एटम पे जिसकी स्ट्रक्चर डिफरेंट है, यदि वो स्ट्रक्चर आपकी कार्बन नंबर 2 पे डिफरेंट है तो सी टू एपीमर, थ्री पे डिफरेंट है तो C three epimer, C four epimer, C five epimer, right. तो इनको कहा जाता है एपीमर्स। तो ओसाजोन में जो आपके सी टू एपीमर्स है वो सेम ओसाजोन देंगे, और ये थ्योरेटिकली कई बार पूछा गया है। ठीक है, तो अगली रिएक्शन देखते हैं, that is the reduction process. Reduction में सी एच ओ को जब आप रिड्यूस करेंगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, C H two O H में, and rest would be same. ठीक है, ये है आपका सोर्बिटोल। नेक्स्ट ऑक्सीडेशन यदि हम करेंगे तो सी एच ओ को आप अब किसके साथ, ब्रोमीन वाटर के साथ किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, सी ओ एच में। ठीक है, तो ये था आपका। नेक्स्ट है is the reducing nature. Glucose आपका रिड्यूसिंग शुगर है। मैंने शुरुआत में डेफिनेशन में आपको बताया था क्लासिफिकेशन में कि शुगर्स आपके रिड्यूसिंग भी हो सकते हैं, नॉन रिड्यूसिंग भी। तो ये आपका रिड्यूसिंग शुगर्स है। और कैसे करता है ये रिएक्शन है, ये Glucose है, ये टोलन रिएजेंट है, दोनों रिएक्शन करवा दो तो आपको क्या मिलता है, सी ओ नेगेटिव और साथ में सिल्वर। ठीक है, तो सी एच ओ किसमें कन्वर्ट हुआ, सी ओ में। किसने किया है, इसने, राइट, इसने इसको ऑक्सीडाइज कर दिया। तो this is behaving as a oxidising agent and glucose is behaving as a reducing agent. ठीक है, so glucose acts as a reducing agent and reduces the Tollens reagent to silver mirror. यहाँ पे रिडक्शन क्यों हुई है, देखिए सिल्वर में आपके पास ऑक्सीडेशन स्टेट है, यहाँ जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है। ठीक है, तो रिडक्शन हुई है। ठीक है, प्लस से जीरो पे है। नेक्स्ट देखते हैं ऐसे ही Glucose बेनेडिक्ट या फेलिंग सॉल्यूशन में ये आयंस होते हैं, और ये क्या है, क्यूप्रिक, इसको किसमें कन्वर्ट कर दिया, क्यूप्रस में, सी यू प्लस में। ये क्या था, टू प्लस, तो टू प्लस से वन प्लस यानी कि एक इलेक्ट्रॉन गेन किया है, so that's why it is reduced. और रिड्यूस किसने किया है, Glucose ने। So glucose is a well known example of reducing sugar, right. So this were the, uh, reactions of first, that is the C H O group. कौन कौन सी रिएक्शन देखी हमने, पहली हाइड्रोजन साइनाइड की, फिर उसके बाद हमने hydroxylamine, osazone formation, reduction process, oxidation, और फिर उसके बाद ये आपके पास रिड्यूसिंग नेचर, ठीक है। नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं, that is the reactions of hydroxyl group. Hydroxyl group के रिएक्शन क्या है, तो यहाँ पे हम OH की कौन-कौन सी रिएक्शन स्टडी करने वाले हैं, तीन रिएक्शन, ठीक है। एसिटाइलेशन वर्ड यूज किया, एसिटाइल वर्ड कहा जाता है C S three C O को, ठीक है, that is the acetyl group, right. तो यदि हाइड्रोजन OH क्या है, OH है आपके, हाइड्रोक्सिल ग्रुप OH है, इस हाइड्रोजन को हटाकर आप सी ओ सी एस थ्री लगा दीजिए, दैट इज द एसिटाइलेशन। कितने OH थे स्ट्रक्चर में, पाँच, तो पाँचों के पाँच के सब्सटीट्यूट करने के लिए हमें पाँच मॉलिक्यूल चाहिए, तो एसिटिक एनहाइड्राइड लो, बेस लो, जितने भी OH है सबकी जगह क्या लगा दो, C O C S three, hydrogen की जगह, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सी ओ सी एस थ्री, चार ये हो गए, एक ये, चार ये, टोटल पाँच, ठीक है। तो ये है आपका Glucose पेंटा एसिटेट, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आगे भी आएगा, ठीक है। Next is the formation of glucosides. देखिए ग्लूको ग्लूक वर्ड कहाँ से आ गया, Glucose से, और ओसाइड वर्ड किसको कहते हैं, आपके ईथर लिंकेज को। ईथर लिंकेज क्या होती थी, C O C, that is the ether linkage. Carbohydrate के केस में इस ईथर लिंकेज से बने प्रोडक्ट को हम कहेंगे ओसाइड, ग्लाइकोसाइड्स कहा जाता है। तो Glucose लो, मिथेनॉल लो, यहाँ से वाटर निकाल दो एच टू, तो कार्बन, ऑक्सीजन और C S three again carbon, that is the glucosides, ठीक है। सिमिलरली ग्लूकोसेट्स बना सकते हैं, जब आप बेस से ट्रीट करेंगे तो सो, आपके पास सोल्ट बन जाएगा, right. So this were the reaction of hydroxyl group. Second reaction होगी, दो होगी, पहली सी एच ओ की, सेकंड आपकी ओ एच की। अब थर्ड रिएक्शन जो है that is the other reactions which involve both the groups, C H O भी और ओ एच भी दोनों मिलके पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। पहला action of acids, dilute acids have no effect, कोई इफेक्ट नहीं होता carbohydrate पे, बट यदि हम कंसंट्रेटेड एसिड लेंगे so it would give you five hydroxy methyl furfural, this is the five hydroxy methyl furfural which is further converted by hydrochloric acid to levulinic acid, this one, ठीक है। तो ये चेन को ब्रेक कर देगा, ठीक है, और आपको ये प्रोडक्ट मिलेगा। तो यहाँ पे ये हुआ कैसे, देखिए आपके कार्बन नंबर टू का ओ OH और कार्बन नंबर फाइव का, थ्री फोर एंड फाइव, ये दोनों आपस में कंडेंस होकर साइक्लिक एक मॉलिक्यूल प्रोवाइड करेंगे जिसको कहा जाता है फाइव हाइड्रोक्सी मिथाइल फर्फरल। उसके बाद फर्दर जब आप हीटअप करेंगे तो यहाँ से आपके रिमूवल हो जाएगा कार्बन का, और साथ ही में आपको क्या मिलेगा, C H three C O C H two और C O H, C H O convert हो गया आपका सी ओ एच, ठीक है। ये मॉलिक्यूल निकाल दीजिए, इससे समझ लीजिए, ठीक है। तो ये आपके पास लिवुलेनिक एसिड है और ये रिएक्शन मोलिश टेस्ट में भी यूज की जाती है, जो लेबोरेटरी में कार्बोहाइड्रेट का वेल नोन टेस्ट है, ठीक है। तो ये but this reaction is very very important exam point से, ठीक है। जैसे ओसाजोन था उसके बाद ये भी आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और सिंपल सी रीअरेंजमेंट रिएक्शन है। एक्शंस ऑफ अल्कली, एसिड का एक्शन हमने देख लिया, लुवेलेनिक एसिड बना है दिस वन, पर बेस यदि होगा तो इन दैट केस क्या होगा, when glucose is treated with concentrated solution of alkali it first turns yellow, then brown and finally brown resinous mass is obtained. तो येलो से ब्राउन, ब्राउन से ब्राउन, ठीक है, ये बनेगा। जबकि व्हेन डाइल्यूट सॉल्यूशन यूज किया जाता है, अभी तो कंसंट्रेट था, पर यदि डाइल्यूट यूज किया जाता है in that case equilibrium mixture will be obtained. देखिए Glucose से स्टार्ट किया था हमने, Glucose से जब आप डाइल्यूट NaOH से या अल्कली सॉल्यूशन से ट्रीट करेंगे तो हमें इक्विलिब्रियम मिक्सचर मिलेगा जिसमें कुछ मॉलिक्यूल Glucose के होंगे, कुछ मैनोज के होंगे और कुछ आपके Fructose के होंगे। सिमिलरली यदि आप मैनोज से स्टार्ट करेंगे तो मैनोज को डाइल्यूट से ट्रीट कीजिए तो मैनोज भी होगा, Glucose भी होगा, Fructose भी। तो चाहे आप तीनों में से कोई सा यूज कर लीजिए, डाइल्यूट एल्कली से सॉल्यूशन से रिएक्शन करवाने के बाद यही इक्विलिब्रियम आपको बार-बार मिलेगा और इस रीअरेंजमेंट को हम कहते हैं ये, ठीक है। इसमें क्या होता है देखिए, this rearrangement involves the formation of one two ene diol. एक ट्रांजिएंट इंटरमीडिएट बनेगा जिसमें C2 की कायरलिटी, C2 कौन सा है, दिस वन कार्बन एटम, इसकी कायरलिटी को खत्म कर दिया गया है और this unstable intermediate then changes into mixture of three monosaccharides, right. तो Glucose से ये बना, ठीक है, एक बार ये बन गया तो ये इन तीनों में कन्वर्ट हो जाएगा इक्विलिब्रियम के थ्रू। याद करने का तरीका मैं बताऊं यदि इसकी, अ, क्या है, जैसे Glucose से स्टार्ट किया, ऑब्वियस है, ये वाले हाइड्रोजन को ना इस ऑक्सीजन पे ले आओ, और जब यहाँ से हाइड्रोजन को आपने काट दिया तो कार्बन को चार बॉन्ड तो पूरे करने हैं, तो यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, सी डबल बॉन्ड ओ था, ये बन जाएगा C single bond O H. ठीक है, तो आपका मॉलिक्यूल रेडी है। फिर यहाँ से यहाँ तक कैसे जाएंगे, इस एच को वापस ले आओ लेकिन अपोजिट साइड से, इस साइड से, इस कार्बन पे, तो ओ एच आ गया इस साइड, आप देख सकते हैं। ये इसको कार्बन से अटैच कर दो, this one, और ये डबल बॉन्ड वापस कहाँ गया, C double bond O, that is the C H O. तो ये बन गया आपका मैनोस। अब यहाँ से Fructose पे कैसे गए हैं, देखिए ये वाला ओ एच का हाइड्रोजन यदि ये कहाँ चला जाए, इस कार-, अ, कार्बन पे, ठीक है, आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो बॉन्ड था ये यहाँ आया और ये वाला बॉन्ड इस कार्बन पे चला गया, तो आपको मिल गया ये, that is the Fructose, right. तो ये है पॉइंट, और ये same equilibrium is obtained even if one starts with mannose and Fructose. चाहे मैनोज से शुरू कर लो, Fructose से कर लो, आपको यही मॉलिक्यूल मिलने वाले हैं, यही इक्विलिब्रियम होगा। Now this was the reaction of alkali and next fermentation. Fermentation क्या होता है, Glucose को जब आप एंजाइम से ट्रीट करते हैं जो कि यीस्ट में प्रेजेंट होता है, then it would be converted into ethanol, ethyl alcohol. ठीक है, इस प्रोसेस को फर्मेंटेशन कहते हैं जिसमें सी एच ओ ओ एच दोनों पार्टिसिपेट करते हैं। तो इस थर्ड कैटेगरी में हमने कौन सी तीन रिएक्शन देखी, पहले एसिड की, फिर एल्कलीज की और फिर फर्मेंटेशन। ठीक है, तो ये थी chemical properties of the Glucose. ठीक है, ये करने के बाद अब हम एक या तो कैसे करें, फर्म, अ, Fructose की भी अभी करवाएं आपको या उसके बाद में करेंगे, ये याद कर लिया है आपने तो ठीक है। ठीक है बच्चों, तो ये था आपका ये केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Glucose. आगे जब हम Fructose पढ़ेंगे तो Fructose की भी यही सेम प्रॉपर्टीज आएगी, सिमिलर ही। ठीक है, तो आगे चलते हैं, अ, और प्रोबेबली शायद लास्ट टॉपिक इस वीडियो का, let me सी, हाँ ठीक है, तो ये है आपके पास open chain structure of glucose. अब तक हमने Glucose की जो स्ट्रक्चर देखते आए हैं ये स्ट्रक्चर है, पर ये जो तीन है इन तीन का हमने एक्सप्लेन नहीं किया अब तक कि OH कहाँ है, लेफ्ट में है राइट में। यहाँ से तो पता लग गया कि सेकंड कार्बन पे OH हमारा राइट साइड में है, ठीक है। तो that is open chain structure. इसको हम फर्दर इलेबोरेट करके स्टडी करेंगे कि हमारे कॉन्फ़िगरेशन क्या है हर एक कार्बन की, ठीक है। सो स्टार्ट करें। पहला देखिए, सबसे पहले हमने डिसाइड किया that is the molecular formula, और यही स्टेप्स आपके बार-बार यूज होंगे इसलिए ध्यान से पढ़ लेना। पहला मॉलिक्यूलर फॉर्मूला डिटरमाइन किया, that comes out to be this. तो यहाँ से हमें क्या हिंट मिला कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है, ऑब्वियस है, राइट। फिर उसके बाद नेक्स्ट हम स्टडी करने वाले हैं प्रेजेंस ऑफ एल्डिहाइडिक ग्रुप। हमने केमिकल प्रॉपर्टीज भी देखी, तो उनसे क्या पता लगता है कि CHO में आपके पास CHO group ये Glucose में प्रेजेंट है, इसकी रिएक्शन ये प्रोवाइड कर रहा है Glucose मॉलिक्यूल। कैसे? HCN को इसने साइनोहाइड्रिन बना दिया, हाइड्रोक्सिलामीन से ऑक्साइम बना दिया, फिनाइल हाइड्राजीन के इक्विमोलर अमाउंट में, इक्विमोलर मतलब वन रेशो वन में, उसमें हमें मिला phenyl hydrazone. All these reactions suggest presence of carbonyl group. CO group तो प्रेजेंट है, ठीक है, Glucose में इन रिएक्शन से हमें पता लगा CO ग्रुप या CHO इनमें से कोई एक प्रेजेंट है, लेकिन हमें आगे रिएक्शन में देखेंगे उसमें क्लियर हो जाएगा हमारे पे एक्चुअल क्या है, CHO है। तो हमने जब इसकी माइल्ड ऑक्सीडेशन की, ये भी एक केमिकल प्रॉपर्टी थी ना, याद हो, तो जब माइल्ड ऑक्सीडेशन की तो हमें क्या मिला, ग्लूकोनिक एसिड, जिसमें टर्मिनल कार्बन पे COH है। ये आपका वीक है oxidising agent, mild oxidising agent है। यदि इस चेन में आपके पास कार्बोनिल ग्रुप होता सी डबल बॉन्ड हो, तो क्या वो COH में कन्वर्ट होता? नहीं। वजह क्या है? Because we are using mild oxidising agent. लेकिन Glucose से हमें ये मिलता है, इसका मतलब इन एक्चुअल कौन सा मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, CHO। CO group नहीं है, केटोनिक ग्रुप प्रेजेंट नहीं है, CHO प्रेजेंट है Glucose में, ठीक है। तो ये था हमारा थर्ड स्टेप जिसमें हमें पता लगा CHO ग्रुप प्रेजेंट है, और कितने प्रेजेंट है, एक, क्योंकि यदि दो CHO होते तो दो COH लगे होते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो एक CHO प्रेजेंट है, must be an aldehydic group present. तो अब तक हमें क्या क्या इंफॉर्मेशन मिली, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन से मिला हुआ है मॉलिक्यूल बना हुआ है, ठीक है, साथ ही में एक CHO ग्रुप प्रेजेंट है।
अगली presence of five hydroxyl group, ये कैसे पता लगा? हमें Glucose पेंटाएसिटेट बना था, याद हो, एसिटिक एनहाइड्राइड से जब आपने ट्रीट किया तो OH की जगह O C O C S three बन गया था, तो फाइव मॉलिक्यूल्स, फाइव मोल आपका यूज हुआ, ठीक है। इसका मतलब कि एक मॉलिक्यूल में Glucose के कितने OH है? पाँच। तो यहाँ से हमें पता लगा there is presence of five hydroxyl group, ठीक है। और साथ ही since glucose doesn't lose water, वो तो ये पाँचों के पाँचों अलग-अलग कार्बन पे भी जुड़े हुए हैं, एक कार्बन पे दो नहीं है, ऑब्वियस है पाँच है, उनमें से ये कोई ये भी कह सकता था कि एक ही कार्बन पे दो OH हो तो, लेकिन यदि ऐसा होता तो वाटर रिमूव हो जाता Glucose को रखे रखे, बट ऐसा नहीं होता, ठीक है। So that's why all of them must be present on different carbon atom, ठीक है। और दिस, uh, तो अब तक हमें क्या इंफॉर्मेशन मिली? फाइव हाइड्रोक्सिल ग्रुप और एक C H O group present है, ठीक है। अब हमने देखना है कि ये जो पाँच OH है इनकी नेचर क्या है। देखिए OH आपके प्राइमरी भी हो सकते हैं, सेकेंडरी भी, टर्शरी भी। तो हमारे Glucose में कितने प्राइमरी है, कितने सेकेंडरी है, कितने टर्शरी है, वो हम स्टडी करना चाहते हैं। तो उसके लिए हमने रिएक्शन की, Glucose को रिएक्ट करवाया नाइट्रिक एसिड के साथ। देखिए जो सी एच ओ है, नाइट्रिक एसिड क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, इसने इसको ऑक्सीडाइज किया मॉलिक्यूल को, तो सी एच ओ तो कन्वर्ट हो गया सी ओ एच में, सही बात है। But C H two O H ये भी कन्वर्ट हुआ सी ओ एच में। तो जब हमने थोड़े से स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से रिएक्ट करवाया तो हमें दो सी ओ एच ग्रुप मिले। एक का तो जस्टिफिकेशन हमें पता है क्योंकि सी एच ओ प्रेजेंट है मॉलिक्यूल में, लेकिन दूसरा सी ओ एच कहाँ से आया? तो उसके लिए जस्टिफिकेशन क्या है कि इसका मतलब एक प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप प्रेजेंट था। देखिए out of primary, secondary and tertiary, primary alcoholic group is more reactive, ठीक है। तो ये चारों ने रिएक्ट नहीं किया, बट ये रिएक्शन देकर सी ओ एच में कन्वर्ट हो गया। So that's why one O five hydroxyl group that must be primary alcoholic group, primary alcoholic group होना चाहिए, ठीक है। तो अब तक हमें क्या इंफॉर्मेशन मिली कि पाँच ओ एच है जिनमें से एक C H two O H है, बाकी सेकेंडरी है, ठीक है, और एक सी एच ओ प्रेजेंट है। अब बात करते हैं कि क्या ये छह के छह कार्बन एटम एक रिंग में है या ओपन चेन में है। तो उसके लिए ये फिफ्थ पॉइंट आता है, the presence of straight chain of carbon atom, कि स्ट्रेट चेन है या रिंग चेन है। तो उसके लिए हमने क्या किया, Glucose को ट्रीट किया hydroiodic acid in presence of phosphorus at 373 kelvin.
तो ये क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है। Glucose को इसने रिड्यूस कर दिया एन हेक्सेन में, और ये आपका बाय प्रोडक्ट। अब मुझे एक बात बताएँ, ये आपका जो रिएजेंट है ना, ये इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि ये रिंग को ओपन अप करे, ठीक है। यदि Glucose रिंग फॉर्म में होता, साइक्लिक फॉर्म में होता, तो आपको पास साइक्लिक फॉर्म मिलती, बट यहाँ क्या मिली है, स्ट्रेट चेन। तो इसका मतलब Glucose किस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है, स्ट्रेट चेन में, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता लगा कि molecule exist in the straight chain, ठीक है। अब इन सारे पॉइंट्स को मिलाओ, देखिए क्या पहला एल्डिहाइडिक ग्रुप है, पाँच ओ एच है, जिनमें से एक क्या है, प्राइमरी। प्राइमरी कौन सा होता है, C H two O H, और straight chain of six carbon atom. तो स्ट्रक्चर यदि बनाना है तो क्या करेंगे हम, छह कार्बन एटम जोड़ दीजिए, ठीक है। पहले वाले कार्बन पे सी एच ओ रहेगा, ऑब्वियस है, और लास्ट वाले पे क्योंकि प्राइमरी ओ एच है तो C H two O H, बाकी सारे पे क्या लगा दो, H O H, O H लगा दो, हाइड्रोजन से फिलअप कर दो। तो इसका मतलब क्या स्ट्रक्चर आई है आपके पास अभी तक, ये राइट, Glucose की ओपन चेन स्ट्रक्चर। अब इसमें भी क्या आप बता सकते हैं मुझे कितने कायरल सेंटर है, कायरल सेंटर इस मॉलिक्यूल में कितने हैं? देखिए ये तो हो नहीं सकता sp2 है, ये भी नहीं हो सकता क्योंकि दो हाइड्रोजन है कार्बन पे, these four can be. तो यानी कि यहाँ पे कितने हैं, फोर कायरल सेंटर है, और फॉर्मूला क्या कहता है, टू रेशो फोर, यानी कि सिक्सटीन आइसोमर्स मिलेंगे आपको इस स्ट्रक्चर के, जिनमें से Glucose एक मॉलिक्यूल है, ठीक है, ओके। अब इसके बाद ये तो थी कंडेंस फॉर्म आपके सामने, हमें देखना है कि एच ओ एच पे क्या कॉन्फ़िगरेशन है, कायरल सेंटर है ना चार, ये इन चारों पे क्या कॉन्फ़िगरेशन है, तो उसको हमने एक्सप्लेन किया है configuration of this glucose molecule के लिए। और फाइनली जो निकल के आई है वो ये है कॉन्फ़िगरेशन, जिनमें हम यदि इस कार्बन से शुरू करें, ये कार्बन कौन सा है, पेनल्टीमेट कार्बन कहा जाता है। पेनल्टीमेट मतलब last but one, last carbon ये है, इससे एक पहले वाला। इस पेनल्टीमेट कार्बन पे से शुरुआत करते हैं तो दो आपके एक साइड में, थर्ड वन यहाँ, this one, या नंबरिंग से शुरू करें, one carbon atom, two carbon atom, three, तो थर्ड कार्बन एटम पे अपोजिट है, बाकी सारे आपके राइट साइड में है। That is the D plus glucose. और मिरर इमेज क्या होएगी, एल Glucose क्या होएगा, एल माइनस, इसके अपोजिट कर दो, ओ एच जो राइट साइड में आप लेफ्ट में आ गया, तीन लेफ्ट में और एक आपका राइट साइड में। Now that is the L glucose.
ठीक है बच्चों, तो इस स्ट्रक्चर डिटर्मिनेशन में ये स्ट्रक्चर हमारे पास Glucose की निकल के आई है। इसको याद कर लो, जैसे आपको समझना है तरीका मैंने बता दिया कि सारे ओ OH आपके एक साइड में है, राइट साइड में डी प्लस Glucose में, केवल थर्ड कार्बन एटम पे इन्वर्जन है, अपोजिट है ओ OH। इस तरीके से करना है, इस तरीके से याद कर लो। हाँ, तो that is the D plus glucose. Glucose के बाद नेक्स्ट मॉलिक्यूल या मोनोमर्स मोनोसेक्राइड आपके पास आता है Fructose. इसको भी अभी देख लेते हैं क्योंकि ये Glucose से मिलता जुलती है सारे इसके टर्म्स, तो इसलिए ज़्यादा समय नहीं लगेगा। देखिए डी माइनस Fructose, मैंने कहा था ना डी और प्लस माइनस का कुछ लिंक नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डी माइनस Fructose, माइनस का मतलब क्या है, लीवोरोटेटरी, और लीवोरोटेटरी होने की वजह से लीवोलोज भी कहा जाता है इसको, जैसे डेक्स्ट्रो की वजह से डेक्स्ट्रोज कहा गया था Glucose को। Now this is the fruit sugar. जितने भी आपके फ्रूट्स हैं उनमें मैक्सिमम में आपको यही शुगर मिलेगी, मीठापन इसकी वजह से होगा। मोलिकुलर फॉर्मूला आपका वही सेम है because fructose and glucose they are isomers. Okay, तो प्रेपरेशन की बात करें, सुक्रोज से वही सेम, उसमें भी सुक्रोज लिया था, Glucose और Fructose मिलता है। नाउ नेक्स्ट क्या है, ये आपका अनदर पॉलीमर है, पॉलीसेक्राइड है, इनुलिन। ये किससे मिलकर बना होता है, Fructose से। तो जब आप इसको हाइड्रोलाइज करेंगे तो Fructose मिल जाएगा। तो ये दो मेथड आपके पास हैं, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है provide two method of preparation of fructose, तो आप ये दोनों प्रोवाइड, अ, लिख देना, आपको स्कोर मिल जाएगा। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करें, 375 केल्विन, राइट, इसका क्रिस्टलाइन है, कलरलेस है, Glucose से कम है इसका मेल्टिंग पॉइंट। स्वीटेस्ट है, जितने भी मोनोसेक्राइड्स हैं उनमें सबसे स्वीट आपका Fructose है, रेडिली सोल्यूबल है वाटर में, ठीक है, ऑप्टिकली एक्टिव है, लीवोरोटेटरी है, ये मैं बता ही चुका हूँ। केमिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करें, वही सेम प्रॉपर्टीज़ बार बार आएँगी, तो ध्यान से सुने। फर्स्ट क्या थी, जिसमें आपका केटोनिक या एल्डिहाइडिक ग्रुप था, Glucose में एल्डिहाइड था, यहाँ केटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। तो पहली reaction, reaction with hydrogen cyanide, तो क्या बन गया, साइनोहाइड्रिन, Fructose साइनोहाइड्रिन, इजी है। हाइड्रोक्सिलामीन में वाटर निकाल दीजिए, वही सेम रिएक्शन, तो Fructose ऑक्साइम बन गया। थर्ड, फिनाइल हाइड्राजीन से ट्रीटमेंट, जब इक्विमोलर लेंगे, ये भी वन है, ये भी वन मॉलिक्यूल है, इन that case आपके पास क्या बनेगा, phenyl hydrazone, C two carbon पे आपका N N H C six H five. Osazone की बात करें, ओसाजोन कब, जब आप एक्सेस में ये यूज करेंगे थ्री रेशो वन में।
तो उस केस में कार्बन नंबर टू तो इन्वॉल्व होगा ही, कार्बन नंबर वन भी इन्वॉल्व होगा, ये दोनों यूज होंगे और आपको क्या प्रोडक्ट मिल जाएगा, फ्रक्टोसोजोन, जो कि ग्लूकोसाजोन ही है। ठीक है, तो Glucose से आप, Glucose से भी ग्लूकोसाजोन मिल रहा है, Fructose से भी Fructose ग्लूकोसाजोन मिलेगा, दोनों सेम मॉलिक्यूल है, इसके स्ट्रक्चर को आप मैच कर सकते हैं। ठीक है, मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं तो वही सेम फिशर मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग पहला स्टेप, पहला मॉलिक्यूल आएगा, सीओ कन्वर्ट कर दिया किसमें, हाइड्रोजोन में। सेकंड स्टेप आया, इसने क्या किया, OH को ऑक्सीडाइज किया, CHO बना दिया। थर्ड मॉलिक्यूल ने फिर से क्या किया, कंडेंस किया और आपको प्रोडक्ट मिल गया। लिमिटेशंस थी वही दो। मॉडर्न मैकेनिज्म आया, मॉडर्न मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग पहला मॉलिक्यूल जब आएगा CO से कन्वर्ट करेगा तो साइक्लिक स्टेट के थ्रू, अमाडोरी रीअरेंजमेंट के थ्रू आपको क्या मिलेगा, इमिनोकिटोन, ये प्रोडक्ट, जिसमें आप देख सकते हैं सेकंड कार्बन जो CO था that has been converted into C double bond N H और फर्स्ट कार्बन ऑक्सीडाइज होके CHO बन गया। ठीक है, CHO बन गया। अब सेकंड मॉलिक्यूल आएगा, वो कहाँ रिएक्ट करेगा, CHO पे, तो ये आपका ये मॉलिक्यूल। अब थर्ड आएगा, वो कहाँ हाइड्रोलाइज करेगा, यहाँ पे, तो ये आपका this one ग्लूकोसाजोन बन गया। नेक्स्ट रिडक्शन देखा था, उसमें आपके पास क्या था, CHO, जिसको हमने रिड्यूस करने पे सोर्बिटोल बनाया था। यहाँ पे भी CO group को रिड्यूस करने पे आपको क्या मिल गया, सोर्बिटोल और मैनिटोल। दो क्यों प्रोडक्ट मिले हैं यहाँ पे, बता सकते हैं कोई? ओके, कमेंट सेक्शन में बताना यदि आपको पता हो, बाकी मैं बता ही देता हूँ। यहाँ पे दो इसलिए आए थे कि ये था आपका S P two hybridise, chiral centre यहाँ पे नहीं है, ठीक है, कोई कायरलिटी नहीं है। जब आप रिड्यूस करेंगे तो now this is the chiral centre, तो इसमें OH आपका लेफ्ट साइड पे भी हो सकता है, राइट पे भी। यदि राइट पे है तो सोर्बिटोल है, लेफ्ट पे होगा तो मैनिटोल होगा। ठीक है, सिमिलरली हाइड्रोआयोडिक एसिड के साथ ट्रीट करेंगे तो इसको एन-हेक्सेन मिलेगा, जैसा Glucose में मिला था। ऑक्सीडेशन यदि हम करें, देखिए Glucose में आपके पास CHO available था तो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी उसको ऑक्सीडाइज कर रहा था, बट यहाँ पे आपके पास क्या है, CO group. So fructose would not give any oxidation reaction with mild oxidizing agent like bromine water. तो पहला पॉइंट तो यहीं से मिल जाता है, जब माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से रिएक्ट ही नहीं कर रहा है, इसका मतलब कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है।
राइट। तो इसके रिएक्शन में क्या होगा, नाइट्रिक एसिड से जब आप ट्रीट करेंगे तो there is the possibility of cleavage, यहाँ से भी यहाँ से भी। यदि आपका सी वन सी टू पे क्लीव होता है, जिस वाले यहाँ से क्लीव होता है, तो C H two O H तो निकल गया आपका कहाँ, एच सी ओ एच में, यानी फॉर्मिक एसिड बन जाएगा, जो finally C O two plus H two O में कन्वर्ट हो जाएगा। बचे कितने कार्बन, वन टू थ्री फोर। तो फोर कार्बन एटम के देखिए C H two O H को भी ऑक्सीडाइज कर देगा ये सी ओ एच में, और ये जो सी, सी एच ओ मिलेगा यहाँ पे वो भी ऑक्सीडाइज हो जाएगा सी ओ एच में। So that is the trihydroxy glutaric acid, right. लेकिन यदि सी टू सी थ्री पे अटैक हो यहाँ पे, तो आपको दो कार्बन का ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट तो ये मिलेगा, C H two O H as it is और सी ओ एच दिस वन। ये C H O H convert हो जाएगा सी एच ओ में, जो कि बाद में कन्वर्ट हो जाएगा सी ओ एच, और ऐसे ही ये प्राइमरी किस में कन्वर्ट हो गया, सी ओ एच। तो आपको दो मॉलिक्यूल ये मिलेंगे जब आप इसे नाइट्रिक एसिड से ट्रीट कर रहे हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या आती है, रिड्यूसिंग नेचर। तो जैसे आपका Glucose था ऑन द सिमिलर पैटर्न, यहाँ पे भी आपके पास रिड्यूसिंग नेचर रहेगी, ठीक है। Fructose is also a reducing sugar, ठीक है। So it reduces the Fehling solution and Tollens reagent. साथ ही एल्कली मीडियम के रिएजेंट के साथ सेम रिएक्शन रहेगी ये वाली। क्यों, मैंने बताया था आपको, Glucose, Fructose, मैनोज तीनों इक्विलिब्रियम में रहते हैं, तो इसलिए ये आपको सेम इक्विलिब्रियम यहाँ से भी मिलेगा। Now that was the carbonyl group reaction. Next is the reaction of hydroxyl group. Acetylation करेंगे, अगेन फाइव मोल्स कंज्यूम हुए तो पाँच ओ एच हैं, पाँचों को लगा दीजिए तो पेंटाएसिटेट मिलेगा। Glucose में Glucose पेंटाएसिटेट था, यहाँ Fructose पेंटाएसिटेट। नेक्स्ट फ्रक्टोसाइड कैसे बनेगा, जब आपने मिथेनॉल से ट्रीट किया। मिथेनॉल से ट्रीट करने पे यहाँ से आप वाटर निकाल दीजिए और आपके पास ईथर लिंकेज आ गई। ऐसे ही कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से जब आपने ट्रीट किया था तो वहाँ पे सोल्ट बना था, यहाँ भी आपका सोल्ट बना है, ठीक है। अदर रिएक्शंस में एसिड के साथ रिएक्शन आपको बता दी, एल्कली के साथ रिएक्शन होगी, ठीक है। फर्मेंटेशन में आपके पास अगेन सेम रिएक्शन आएगी और इथेनॉल आपको एज ए बाय प्रोडक्ट मिलेगा। Now this were the chemical properties जो कि सिमिलर है Glucose से। अब बात करते हैं next, how to determine the open structure of D fructose. तो वही सेम स्टेप है, पहला मोलिकुलर फॉर्मूला जो कि सेम है, फिर कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है उसके लिए कौन कौन सी रिएक्शन है। देखिए ये एल्डिहाइड से ये कार्बोनिल की, कार्बोनिल की सारी रिएक्शन देता है जो Glucose देता था, ठीक है। इसका मतलब क्या है, या तो C H O group present होगा ठीक है, या CO ग्रुप प्रेजेंट होगा, राइट। लेकिन आपको याद हो ब्रोमीन वाटर से रिएक्शन ये देता नहीं, तो इसका मतलब कौन सा प्रेजेंट है एक्चुअल में, CO ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। तो CO ग्रुप प्रेजेंट है। अब CO ग्रुप कहीं भी हो सकता है चेन में, आपके सेकंड कार्बन पे, थर्ड पे, फोर्थ पे, फिफ्थ पे, कहाँ। तो उसके लिए हमने नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे पोजीशन। उससे पहले पाँच OH ग्रुप प्रेजेंट है, उसके लिए वही एसिटाइलेशन रिएक्शन, बिल्कुल पेंटाएसिटेट हमें मिला था। और since it doesn't lose water easily also, जैसे Glucose नहीं करता, तो इसलिए पाँचों के पाँच डिफरेंट पोजीशन पे हैं। स्ट्रेट चेन है, किसने एक्सप्लेन किया? Hydroiodic acid in presence of phosphorus ने, एन हेक्सेन आपको मिला है। अब बात करते हैं कि पोजीशन कैसे पता करेंगे कीटोनिक ग्रुप। जब आपने हाइड्रोजन साइनाइड से रिएक्शन की तो आपको ये मिला साइनोहाइड्रिन, ठीक है। इसको आपने हाइड्रोलाइज किया तो सी एन किस में कन्वर्ट हो गया, सी ओ एच में। रिडक्शन करने पर ओ एच आपका कन्वर्ट हो गया किसमें, हाइड्रोजन से, तो सी एच जिस पोजीशन पे सी ओ एच लगा हुआ मिले, ठीक है, तो ये कहाँ मिला आपका, सेकंड पोजीशन में। इसका मतलब सी ओ ग्रुप कहाँ था आपका, सेकंड पोजीशन पे था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक आते आते जितने ओ एच थे सभी किस में कन्वर्ट हो गए, हाइड्रोजन में, ठीक है। सो स्ट्रेटजी यही थी सिंपल सी। आपके पास Fructose है, आपने ये रिएजेंट की रिएक्शन लगाई, लगाने पे प्रोडक्ट को एनालाइज किया कि सी ओ एच कौन से मॉलिक्यूल, कौन से ग्रुप पे प्रेजेंट है। यदि ये सेकंड कार्बन पे तो इसका मतलब सी ओ भी सेकंड पे था, ठीक है। So that is the position of ketonic group जो हमने एक्सप्लेन की। तो यहाँ तक ये समझ आया कि ये स्ट्रक्चर है, सभी पॉइंट्स को यदि हम मिलाते हैं, ठीक है। सी ओ ग्रुप भी है सेकंड पोजीशन पे, बाकी पहले कार्बन पे ये पाँच ओ एच लगा दीजिए। तो यहाँ नोटेबल पॉइंट क्या है, प्राइमरी ओ एच ग्रुप यहाँ कितने हैं, दो, Glucose में कितने था, एक, तो तीन यहाँ पे सेकेंडरी है, दो यहाँ पे प्राइमरी है। कायरल सेंटर कितने हैं, ये कायरल सेंटर है नहीं, ये नहीं, ये नहीं, बचे कितने, तीन। So two ratio, two raise to three eight. तो इससे स्ट्रक्चर कितने आइसोमर्स मिलेंगे आपको, आठ, जिनमें से Fructose एक मॉलिक्यूल है, ठीक है। और इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन निकल के आई है दैट इज दिस वन, ये Fructose है। याद करने का तरीका यदि बताऊं, देखिए Glucose तो याद कर लिया आपने, Glucose से Fructose पे जाना है, कुछ नहीं करना आपने, केवल वन और टू को छेड़ना है, कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर टू। इसको क्या कर दो, रिड्यूस, सी एच ओ किसमें कन्वर्ट हो गया, C H two O H में, और इस कार्बन को कर दो ऑक्सीडाइज, सी एच ओ एच किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सी ओ में, सिंपल। ठीक है, एक को रिड्यूस कर दो, एक को ऑक्सीडाइज कर दो, राइट। तो ये तरीका है और ये ओसाजोन है। तो यहाँ तक आज की वीडियो में इतना ही। हमने क्या-क्या स्टडी किया मैं आपको फिर से बता देता हूँ। पहले डेफिनेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट से। क्लासिफिकेशंस ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स ये भी इंपॉर्टेंट है, एक या दो नंबर में डेफिनेटली पूछा जाता है, ठीक है, तो उसके लिए तैयार रहें। फिर उसके बाद जो कॉमन सिस्टम है वो थोड़ा सा है। फिर उसके बाद Glucose मॉलिक्यूल देखा, Glucose मॉलिक्यूल की प्रॉपर्टीज़ के बाद ओपन चेन स्ट्रक्चर क्या है वो आइडेंटिफाई की। फिर Fructose देखा और Fructose की ओपन चेन स्ट्रक्चर क्या है वो आइडेंटिफाई की। तो ये थे आपका आज तक के इस वीडियो में। किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट या क्वेरी हो, ही और she is most welcome to comment section, आप पूछ सकते हैं। तो अब एक बार syllabus दोबारा देखते हैं ताकि पता लगे कहाँ तक हम जा चुके हैं। तो यहाँ देखिए बच्चों, carbohydrate में क्लासिफिकेशन हो चुका है मोनोसैकेराइड्स का, ओसाजोन फॉर्मेशन का तो बाय नेम मैकेनिज्म मेंशन है, तो आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उसके बाद ये inter conversion of glucose fructose, ये हम पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ तक हम कर चुके हैं अब इस फर्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक लेके आएँगे। तो ठीक है बच्चों, पढ़ते रहिए, सेहतमंद रहिए। कोई डाउट क्वेरी हो कमेंट सेक्शन में आपका स्वागत है। तो जल्द ही मिलेंगे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।